अरे वो अकेले लड़ रहे हैं और पूरे सारे चोर इकट्ठे हो गए, तब जाके मोदी जी को हराना चाह रहे थे।
सबसे बड़ा दोगला इंसान है, हर बार कहता है बातचीत करना चाहिए, हर बार। अटल बिहारी वाजपेयी वाजपेयी भी तो बात करने गए थे,
तो एक्सप्रेस चलाए तो
समझौता एक्सप्रेस चलाए, तो वही तो मैं कह रहा हूँ, हर बार कहता है बातचीत करने को। सबसे बड़ा दोगला इंसान, सबसे पहले गोली तो इसी को मारनी चाहिए।
ये चीज सोचिए कि अब की बार विपक्ष भी बहुत खुश है, इसलिए खुश नहीं है कि उनकी इतनी सीट आ गई, वो खुश इसलिए है कि इन मूर्खों को, इन पागलों को हमने बांट दिया जातिवादों में। मैं हिंदू, मैं ब्राह्मण, मैं ठाकुर, मैं दलित, सब बच चुके हैं। जो चमचों को बहुत जल्दी ऐसे अनुमान लगा लेते हैं कि कुछ सहारा नहीं मिलेगा, बैसाखी की सरकार है, लेकिन पत, लेकिन इन्हें पता नहीं है, जैसे हर पूरे टाइम चली है ना, 5 साल की सरकार बनी है, इस बार भी पूरे 5 साल खेल के जाएंगे।
प्रियंका गांधी लड़ती तो मोदी जी हार जाते क्या?
बिल्कुल भी नहीं हारते, बिल्कुल भी नहीं हारते।
राहुल गांधी कह रहे थे सुपड़ा साफ कर देती मेरी बहन।
अरे वो अकेले लड़ रहे हैं और पूरे सारे चोर इकट्ठे हो गए, तब जाके मोदी जी को हराना चाह रहे थे, तब भी नहीं हरा पाए वो, और वो तब भी अपने दम पे 240 सीटें लेके आ गए। आप कैसी बात कर रहे हैं?
फिर भी तो बैसाखी पे खड़े हैं।
बैसाखी पे खड़े, अरे वोटिंग कम हुई और जिनको विश्वास था वो उन्होंने वोट नहीं डाला। अगर अब दोबारा अगर खुदा ना खास्ता अगर सरकार गिर गई तो अगली बार अगर 6 साल में एक साल में वोट हुए तो मोदी जी 400 पार खड़ के जाएंगे।
मतलब कुछ भी हो जाए, सरकार गिरानी पड़े, दोबारा चुनाव कराना पड़े, 400 पार करना है फिर।
अरे तो आप ही कह रहे हो, क्या कहते हैं नीतीश जी गिरा देंगे सरकार।
हम कहाँ कह रहे हैं? अब नीतीश जी और उधर से सीबीएन खड़े हैं चंद्रबाबू नायडू, और दो बैसाखी खिसकेगी तो सरकार तो गिर ही जाएगी ना जी।
तो भाई सारे चोर तो इकट्ठे हो रहे हैं ना, एक एक जने के एक जने से लड़ रहे हैं सारे चोर। आप ये देख लिए सबसे बढ़िया,
एक जने क्यों कहते हैं? मोदी अकेला नहीं है, उनके साथ भी और लोग खड़े हैं।
मोदी अकेला ही है। <laughs>
ये कंपैरिजन मत कीजिए कि एक साइड मोदी अकेला है, एक साइड 26 लोग हैं, बराबर का कंपैरिजन।
240 तो 240 तो लेके आए ना वो, दो दो सौ चालीस अकेले दम पे लेके आए वो।
उससे जो चोर से दो बैसाखी है ना अंदर घुस जाएंगे, वो दो बैसाखी है ना वो निकल के बाहर चले जाएंगे, बाहर से दो बैसाखी अंदर घुस जाएंगे।
कौन सी बड़ी बैसाखी है? और
और जो है चोर एक काटी हुए है ना, एकजुट हुए है, वो उससे अंदर से दो घुस जाएंगे, वो उसको पता नहीं चलेगा हम निकल गए और दूसरा घुस गया है, है ना।
अगर दो बैसाखी निकल जाएं तो कोई दो बैसाखी होना चाहिए ना उतना बड़ा, तो उतना पावरफुल बैसाखी कोई और है?
हाँ वो हो जाएगा, वो, वो, वो तीन घुसेंगे उससे, ये दो है तो तीन मिल जाएंगे तो हो जाएगा ना।
तीन मिल जाएंगे।
तो हाँ वो कुछ नहीं, वो जो केजरीवाल है वही घुस जाएगा। अब वो नहीं, वो सरकार कैसे भी बन जाएगा, है ना। मोदी है सरकार बनेगा वो।
अच्छा, जैसे वादा जो किया गया कि 100 दिन में खटाखट काम होगा, एकदम एकदम बड़े स्तर पे बड़े फैसले लिए जाएंगे, क्या हो रहा है?
हाँ हाँ
बड़े फैसले होंगे क्या लग रहा है?
हाँ लग रहा है होगा, है ना। जो हमको लग रहा है जो पहले से जो बड़ा बड़ा फैसला हो फैसला हो रहा था अभी नहीं हो पाएगा, थोड़ा सोच के होगा, यही होगा। हेलो अच्छा फैसला होगा जो होगा हाँ, सोच समझ के अच्छा होगा।
सोच समझ के हो।
जैसे मनी का जो बंद हुआ, पाँच सौ हज़ार रुपये का बंद हुआ, वैसे सिचुएशन लेने के लिए थोड़ा सोचना पड़ेगा। पहले से क्या सोच नहीं पड़ा था, तीन सौ सत्तर हटाना है तो हटाना है, किसी का बात सुनना नहीं है, किसी का मुंह देखना नहीं है, करना है तो करना है, है ना। वो चीज़ तो थोड़ा सोच के होगा, कोई ये थोड़ा आपस में मिलजुल के बातचीत के होगा। पहले से खटाखट हो रहा था, हमारा जनता सही से उसको वोटिंग नहीं दिए।
अगर अगर 400 पार आ जाता तो अब तक अब तक एयर स्ट्राइक हो जाता पाकिस्तान पे।
हाँ तो बंद नहीं, एयर स्ट्राइक का वो वाला वो उतना सोच नहीं और
अरे तीन हमले हो गए बहत्तर घंटे के अंदर,
हाँ तो हो, हो जाने वाला था।
हो जाता।
हाँ
तो अभी क्यों नहीं हो रहा? सरकार में तो अभी भी है आप, बैसाखी है, अभी बैसाखी सता रही होगी,
नहीं, सरकार में तो बैसाखी है ना। हाँ तो ये नहीं नहीं बैसाखी से नहीं सोच के होगा, जो टाइम वो आएगा तो होगा फिर।
हो गया ना,
हाँ वो जो उसको और वो दे दिए तो तुरंत करना है क्या, उसको सोच के पकड़ा जाएगा।
सोच के पकड़ा जाएगा,
हाँ
एकदम से तो नहीं होगा ना।
हाँ एकदम से होगा।
टाइम लगेगा,
हाँ पंद्रह बीस दिन लग जाएगा, एक महीना लग जाएगा बस।
तीस मारे हैं तो पचास मारेंगे और घुस के मारेंगे।
हाँ मारेंगे।
घुस के मारेंगे।
बिल्कुल, तीस मारे हैं तो पचास मारेंगे और घुस के मारेंगे।
मोदी जी ऐसे नहीं है बैसाखी के इंतजाम में रहेंगे।
सर्जिकल स्ट्राइक, सर्जिकल स्ट्राइक लगता है भूल गए, फिर करवाना पड़ेगा। और इस बार ऐसा कराएंगे कि सुपड़ा साफ कर देंगे।
फारूक अब्दुल्ला कह रहे हैं बातचीत करना चाहिए पाकिस्तान
हाँ, वो तो सबसे बड़ा दोगला इंसान है, हर बार कहता है बातचीत करना चाहिए, हर बार। अटल बिहारी वाजपेयी वाजपेयी भी तो बात करने गए थे,
से, तो एक्सप्रेस चलाए तो,
समझौता एक्सप्रेस चलाए, तो वही तो मैं कह रहा हूँ, हर बार कहता है बातचीत करने को। सबसे बड़ा दोगला इंसान, सबसे पहले गोली तो इसी को मारनी चाहिए। क्यों बातचीत करें हम? तुम हर बार दंगा करोगे और हम बातचीत करें? तुम तीस मारे हो, पचास मारेंगे और घर, घर में घुस के मारेंगे।
उसके खुद के खुद के
लेकिन मारने के लिए विपक्ष का साथ होना जरूरी है ना।
विपक्ष भी साथ देगा, टेंशन क्यों नहीं साथ देगा?
विपक्ष साथ देगा लगता है?
क्यों नहीं साथ देगा विपक्ष?
विपक्ष तो सरकार को कोसने में लगी है।
नहीं नहीं साथ देगा तो इसका मतलब विपक्ष ने ही अटैक करवाया है। मैं तो सीधा कहता हूँ, क्योंकि जब जब नरेंद्र मोदी ने शपथ ली तीनों बार, तीनों बार अटैक हुआ है और कहीं ना कहीं विपक्ष का ही हाथ है। बिल्कुल
ऐसा कैसे बोल सकते क्या? ऐसा कैसे बोल सकते?
क्यों नहीं बोल सकते? जब आप पूछ रहे हैं कि विपक्ष साथ नहीं देगा तो इसका मतलब विपक्ष अगर साथ नहीं देता तो विपक्ष का हाथ है। बिल्कुल
मतलब अब कह रहे हैं जो हमले हुए विपक्ष का हाथ है अगर साथ नहीं देता तो क्या विपक्ष जम्मू कश्मीर में आतंकवादी पैदा कर रहे हैं?
बिल्कुल बिल्कुल पैदा कर रहा है, तो उसको साथ देना चाहिए। जब तीस मारे तो पचास मारेंगे और घुस के मारेंगे।
आना पड़ेगा ना साक्ष्य कि विपक्ष का हाथ है।
क्यों नहीं, विपक्ष देगा तो हाथ रहेगा। बिल्कुल सही बात है। देखिएगा आप।
विपक्ष का हाथ है, बिल्कुल है, बिल्कुल हाथ है। जैसे राहुल गांधी जी बयान देते हैं कि भारत भूमि से सनातन शक्ति को मिटाना है, वही सनातन की देवी देवताओं पे जाते हैं तब गोलियां चलती थी, क्या इससे बड़ा सबूत लोगे तुम? जब ओबामा जी आते हैं, सारी मिलिट्री वहां कायम होती है, तब ये यहाँ पे केजरीवाल के ऑफिस से सर दंगे करवाते हैं, क्या सबूत लोगे? जब मोदी जी वहां पे शपथ ग्रहण कर रहे होते हैं उसी दौरान ये कांड हो जाते, क्या चीजें लोगे?
इस वक्त तो विपक्ष को बोलना चाहिए, विपक्ष को बोलना चाहिए हम तुम्हारे साथ।
जब निन्यानवे सीट हुई, जब निन्यानवे सीट आई, जब निन्यानवे सीट आई तब ऐसा करा लगे, दो सौ पचानवे हो जाती तब तो ये सीधे कत्लेआम करवा देते।
मोदी जी ऐलान क्यों नहीं कर देते कि विपक्ष का ही हाथ है, विपक्ष नहीं हमला करवाया?
अरे तो विपक्ष को यहाँ बोलना चाहिए, हम तुम्हारे साथ है, स्ट्राइक करो,
सर्जिकल स्ट्राइक होती है ना, जैसे स्ट्राइक होती है ना, बिना पता लगे जैसा हो गया था रात रात में गंड, पता नहीं लगे कल का सूरज सुबह देख पाए नहीं देख पाए पाकिस्तान वाले। मोदी जी है भैया बोलते नहीं है खूब कर जाएंगे,
देर क्यों हो रहा है? सवाल तो ये उठ रहा है कि 400 पार आता तो लोग कह रहे कि अब तक हो गया होता।
अब भी हो जाएगा।
अब भी हो जाएगा यार। कल, कल शपथ लिया, आज का कांड है, कल हो जाएगा। तुम्हें क्या पता देर हो रही है नहीं हो रही है, तुम्हें क्या पता वो प्लानिंग कर रहे हो, तुम्हें क्या पता कहाँ से घुसने की प्लानिंग कर रहे हो, तुम्हें क्या पता कहाँ से मारना चाह रहे हो, तुम्हें पता थोड़ी है ना। हमें पता है, पता लगे तुम क्या तुम कह रहे हो अभी देर हो रही है, पता लगे अभी वहाँ कांड चल रहा हो, न्यूज नहीं आई हो, तुम्हें क्या पता देर हो गई।
सबर का फल बहुत मीठा होता है।
एक कहावत है ना, safety is better than cure. पहले आप सिक्योर कर लिए होते, आतंकवादियों को घुसने ही ना दिया होता। घुसे कैसे? सुना आतंकवाद का सफाया हो गया जम्मू कश्मीर में।
भैया ऐसा मान लो तुम्हारे घर में कोई रह रहा है, जैसे स्लीपर सेल्स होते हैं वैसे ये बैठे रहते हैं चुपचाप, खाना पीना मिल रहा है इन्हें बॉर्डर पार के हिजड़ों से खाना पीना मिल रहा है, करना क्या है। जब जब आया इनके पीछे कमांड आई तब तो छोड़ दिए। ऐसे ही होता है स्लीपर सेल कैसे काम करते हैं, यही काम करते हैं। जैसे अपना सर्वजीत गया था, विदेश में गया था, जब बाहर निकलने की नौबत आई थी तो उसको अंदर, अंदर अपने गुंडे घरुआ के मरवा दिए वहीं जेल में। फिर मोदी जी ने क्या करा, अंदर घुस घुस के सबको मारा। अभी तक वो सोचे किसने मारा किसने मारा, क्या कैसे थे कि मोदी जी ने मारा, कोई सबूत नहीं है। तो पता तो हमें भी है उन्होंने ही करवाया, बस प्रूफ नहीं है, लेकिन करवा तो हम भी देंगे, अंदर घुस घुस के मारा, हमेशा मारेंगे।
लेकिन उस वक्त, लेकिन उस वक्त तो,
अरे भाई साहब आप पत्रकार महोदय आप सामने आके बोलिए ना डिबेट में। <laughs> क्या कह रहे हैं?
लेकिन उस वक्त सरकार के पास साढ़े तीन सौ के करीब सीटें थी पूरा एनडीए गठबंधन मिला के।
पीछे से
जी जी
अभी तो भाई साहब, अभी तो बहुमत भारतीय जनता का पार्टी के पास है भी नहीं, तो अभी तो अड़ंगा लग सकता है।
सोचने बहुत अच्छी बात है, बहुत बढ़िया सोचने वाली बात है। ये चीज सोचिए कि अब की बार विपक्ष भी बहुत खुश है, इसलिए खुश नहीं है कि उनकी इतनी सीट आ गई, वो खुश इसलिए है कि इन मूर्खों को, इन पागलों को हमने बांट दिया जातिवादों में। मैं हिंदू, मैं ब्राह्मण, मैं ठाकुर, मैं दलित, सब बच चुके हैं। कोई बात
ए 400 पार इधर आओ तो। चलिए बोलिए आप,
बेचारे बौखलाए हुए हैं, साढ़े आठ हजार खटाखट नहीं मिल रहे, बौखलाए हुए हैं, कहाँ जाए।
भाषा की मर्यादा रखिए। क्या लग रहा है बैसाखी वाली सरकार कितने दिन चलेगी? अंदाजा है कि छह महीने चलेगी।
एक चीज मैंने सुनी थी बैसाखी वाली सरकार के लिए, किसी ने ऐसी पोस्ट कर रखी थी कि मोदी जी का कार्यकाल शुरू होएगा, मोदी जी 2.5, तो मैंने भी भैया कमेंट मार दिया ये कटे हुए की सरकार नहीं, जो 2.5 है तो पूरे तीन नंबर पे है, कटा थोड़ी है, क्योंकि मोदी जी बिल्कुल बैसाखी वाली नहीं है।
ढाई नहीं है, पूरा तीन है।
अगर होती ना, जैसे नीति-, नीतीश कुमार को कह रहे थे इंडी वाले कि हमारे पास आजा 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 प्रधानमंत्री, नीतीश कुमार ने कहा नहीं बनेगा, नहीं जाएगा।
लेकिन बहुत बड़े अनुभवी नेता है लालू यादव, कहते हैं नीतीश के पेट में दांत है, कब चबाएगा पता नहीं चलेगा।
चारा तो उस, उसने चारा चबाए थे, इसलिए उसे पता है कब चबाएगा। कल वो कितने का हो गया? सतहत्तर का हो गया, सतहत्तर का पचहत्तर का, पता लगे भगवान को एक साल और ना प्यारा हो जाए। नहीं तो हम तक
देखिए चलिए अब सवाल थोड़ा आते हैं, टॉपिक बदलते हैं, ठीक है। हाँ आ रहे हैं, आप ही <laughs> आप ही के पास आ रहा हूँ।
आ गए घुसो।
अब कहा जा रहा है कि एक प्रकार से मोदी जी आज गए हुए थे आंध्र प्रदेश में, शपथ ग्रहण समारोह था चंद्रबाबू नायडू का,
नहीं भाई जी वीडियो नहीं देखी या मैंने, मतलब मैं इतना एक्टिव हूँ नहीं,
वीडियो नहीं देखी, अच्छा कोई बात नहीं, मैं बता दे रहा हूँ, वहाँ गए हुए थे, ठीक है।
ठीक है
अब जिस तरीके से सम्मान दिया जा रहा है सीबीएन को, लग रहा है कि मोदी जी झुके हुए हैं उनके पलड़े में, मतलब लग रहा है कि एकदम सहारा लेना पड़ रहा है कि ऐसे।
भैया, ऐसा कुछ नहीं है। कुछ टाइम पहले इस चीज़ पे मैं कह देना चाहता हूँ, जब ऐसा हो रहा था कि आ, हमारी प्रेसिडेंट अवार्ड दे रही थी, वो साइड में खड़ी हुई थी और वो लोग बैठे हुए थे, तो उनका मतलब ये था कि हमारी दलित है इसलिए खड़े हैं, वो लोग बैठे हैं, सम्मान नहीं कर रहे। तो ये चीज़ कुछ होती है देखने वाली जो समझ नहीं आती, जो चमचों को बहुत जल्दी ऐसे अनुमान लगा लेते हैं कि कुछ सहारा नहीं मिले, ये बैसाखी की सरकार है। लेकिन पत, लेकिन इन्हें पता नहीं है, जैसे हर पूरे टाइम चली है ना, पाँच साल की सरकार बनी है, इस बार भी पूरे पाँच साल खेल के जाएंगे।
पाँच साल चलेगी सरकार, तो क्या जो वादे किए गए कि खटाखट काम होंगे सौ दिनों में, बड़े बड़े फैसले लिए जाएंगे, क्या लिए जाएंगे?
जी बिल्कुल चलेगी, बिल्कुल। अब बोला था पहले ही, ये दो साल तो मतलब दो टर्म तो विकसित भारत का काम अब शुरू होगा, तीसरे में विकसित भारत का अब शुरू होगा, अभी तो जमीनी स्तर पे की है।
तो क्या तो क्या मान क्या मान लिया जाए, तो क्या मान लिया जाए कि बीस और बीस और दस तीस करोड़ रोजगार मिलने जा रहे हैं इस टर्म में?
पिक्चर थी, ये ट्रेलर था। ये किसने बोला बीस दस करोड़ का, कैसे कह सकते हो?
दो करोड़ रोजगार प्रतिवर्ष पहले का ही वादा है, तो पाँच और पाँच दस साल और पाँच पंद्रह साल, पंद्रह दोने तीस करोड़ मिलने वाले हैं।
हाँ ये ये तो कह सकते ठीक है, लेकिन लेकिन ये तो नहीं कह सकते ना कि सरकारी तो नहीं बोला था।
नहीं सरकारी नहीं, रोजगार की बात,
हाँ तो वो उस चीज पे मैं कह देता हूँ कि पीएफ का डेटा चेक कर लीजिए आप, दो हज़ार दस में कितना था, ग्यारह करोड़ कुछ था, आज के टाइम पे कितना है, सत्ताईस करोड़ कुछ है समथिंग, डबल हो गया। अब फिर मिल जाएंगे पाँच साल में कितने दस करोड़ देने मिल जाएंगे बड़े आराम से, कोई मुझे दिक्कत नहीं। और भैया और जो कहते नहीं है वो तो फिर वो है काटने और खाने वाले ना, उन्हें जेब काटना यार, खुली बोलवाओगे क्या जेब काटने वाले?
मतलब काटना और खाना।
क्योंकि भैया जिसके पास कैपेबिलिटी है इसके लिए वो कर लेगा, मेहनती बंदा खुद कर लेगा, कमा के खा लेगा, वो, वो परेशान नहीं है कि रोजगार नहीं है।
तो क्यों जो जेब काट रहे हैं उनको क्यों नहीं आप रोजगार दे सकते? रोजगार दे दो, जेब काटना बंद कर देंगे।
फिर तो आप बहुत अच्छी बातें कर रहे हो, जिसे हराम का खाने की आदत पड़ गई है वो कैसे मेहनत करना चाहेगा? फिर तो वही वाली बात कर दी पत्रकार महोदय आपने कि चील कौओं को रोजगार दे दो, ड्रोन का काम खत्म कर दो, वही नजर रख लेंगे सब पे।
ये बात नहीं है। अगर आप, अगर देखिए सवाल ये है कि अगर कोई जेब काट रहा है, ठीक है, जेब काटा आप उसको पकड़े, कोई काम आप उसको दे दीजिए ना कि ये काम करो, तुमको पैसे मिलेंगे।
अच्छा जी,
सिंपल सी बात है।
अच्छा ठीक है, बहुत सिंपल सी बात है, मुझे एक चीज समझाइए,
अरे धरती को कब्जा करो जिसने जेब बनाई।
क्या बोले नहीं, सिंपल सा सवाल है। ऐसे आपने देखेंगे बहुत सारे फुटपाथों पे कि बच्चे मांगते हैं, एक रुपया दे दिया, दो रुपये दे दिए, दस रुपये दे दिए, बीस रुपये दे दिए, पचास रुपये दे दिए, तो बस उन्होंने करना है यूँ करना है, एक आ गया पचास भी आ गए, क्या पता सौ भी आ गए, और फॉरनर आ गए तो पाँच पाँच हजार भी आ गए। सुनिए,
चलिए अब इस पे एक बड़ा सवाल है आपसे। आप कह रहे हैं कि बच्चे फुटपाथों पे मांगते हैं, ये बच्चे क्यों मांग रहे हैं फुटपाथों पे?
देखिए, पहले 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 पूरे सवाल सुनिए मेरे,
ये आ कहाँ से रहे हैं?
पहले पूरी बातें सुनिए। पैदा करके पहले तो बारह बारह तेरह तेरह पैदा कर लो, फिर छोड़ दो, तो भैया कहाँ जाएंगे वो? क्यों करते हो? तर्कों पे आओ। और इस चीज पे मोदी योगी जी ने आ गए हैं, बाबा प्रचंड रूप में आ गए हैं कि जिससे दो से ज्यादा है, जिसके भी राशन बंद, सारी सरकारी सुविधाएं बंद। ये सिर्फ यूपी में नहीं, मैं तो कहता हूँ पूरे भारतवर्ष में होना चाहिए, तब समझ आएगा, तब इनको नौकरी भी मिलेगी, तब इनको सब कुछ मिलेगा।